आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मुख्रा के मसूर पेड़े आईए बनाना सुन करते हैं इसके लिए इतने लिए हैं कि इस पाउर भूने हुए चने लगवग ये 200 ग्राम होगे इन्हें हम इसी जार में डालकर पीस लेते हैं आईए हम अपनी चने चैकर लेते हैं इने की इसका अच्छी से पाउडर बन चुका है इसे हम पाउल में निकाल लेते हैं अब हम कडाई में एक चम्मजी डाल कर अपने बुने हुए चने के पाउडर को पूल लेते हैं इसे हम ज्यादा नहीं पुनेगे बहुत हलका साबून कर इसे गैस से उतार लेंगे देखे देखे फ्रेंट्स हमारे बुने हुए चनों के पाउडरों में कितनी अच्छी से कलर आया है अब हम गैस अप कर देते हैं इसे गैस से नीचे उतार देते हैं हम अपने भुने हुए चने के पाउटर को फोड़ी दे ठंडा होने के लिए रख देते हैं हमारे भुने चने का पाउटर ठंडा हुआ था इस अपने कलाई से बाहर बाउल में निकन लिया है अब मिस में डालेंगे आदा कप तगार अगर फ्रेंट्स आपके पास अगार ना हो तो इसमें आप बूरा या पिछी होई चीनी का इतुमाग कर सकते हो इसमें हम डालेंगे वन पोड़ कप पाउडर इस से इसका टेस और बढ़ जाएगा क्योंकि फ्रेंट्स हम बनाने जा रहे हैं मुझ्या आपके प्रेंगे इसमें हम डालेंगे वन पोड़ कप पाउडर इसमें हम डालेंगे वन पोड़ कभी इन साब को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मिक्षर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है आईए अब हम इसके पीड़े बना देते हैं हलकी आसे इसको प्रेस करके हलका सा तगार में लखे देते हैं फूर इसे कटे हुए काजू पड़ हुए बादा इसी तरह हम अपने सारे पीड़े तयार कर लेते हैं फ्रेंट्स हमारे मत्रा वाले मसूर बेड़े बनकर तयार हैं और कभी भी मीटन खाने का मन हो तो इस हेल्थी टेश्टी रेसिटी को आख कभी भी बना कर एंजोई कर सकते हैं प्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को और कर लीजे इससे की मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप को मेंन सकें इसे लाइक और शियर करना ना भूलिएगा थेंक्यू झाल